दोस्तो ब्राजील में मौझूद एमेजोन के जंगल के बारे में तो सभी को पता ही होगा एमेजोन फोरेश दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है जो करीब 2.2 मिलियन स्क्वेर माल्स तक फैला हुआ है एमेजोन जंगल में दुनिया के सबसे खतरनाक और जहरीले जानवर भी पाई जाते हैं और एमेजोन जंगल में आज भी ना जाने कितने सारे जानवर ऐसे हैं जिनकी आज तक कभी खोज नहीं करी गई है लेकिन इस जंगल में हमेशा खत्रा ही खत्रा होता है क्योंकि यहाँ पर दुनिया के इस सबसे खत्रनाक जानवर मौजूद है तो आईए दोस्तो आज आप इस वीडियो में जानने वाले हो Amazon जंगल में कौन से 5 सबसे खत्रनाक जानवर हैं जो आपकी जान ले सकते हैं जी हाँ दोस्तो यह सबसे जादा एग्रेसिव होते हैं और इन्हें अगर जरा सा भी छेड़ा जाए तो सिधा अटैक करने के लिए दोड़ते हैं लेकिन यह केवल एग्रेसिव नहीं बल्कि यह दुनिया के सबसे जहरीले सपाइडर में गिने जाते हैं इस स्पाइडर का जहर इतना ज़्यादा खतरनाक होता है कि अगर यह किसी इंसान को काट ले तो इंसान के सरीर से पसीना आना शुरू हो जाता है और 30 मिनिट के बाद आपका बलड प्रेशर आए तो काफी ज़्यादा हो जाएगा या फिर बहुत कम हो जाएगा और हर्ट पीट इंबैलेंस हो जाती है और तो और इस स्पाइडर के काटने के बाद आपको काफी ज़्यादा दर्द का सामना करना पड़ेगा और इसके काटने के बाद आपको धुंदुला धुंदुला भी नजर आएगा दोस्तो ये spider 5-6 इच बड़े होते हैं और अगर इनके काटने के बाद treatment जल्दी नहीं कराया गया तो आपकी जान भी जा सकती है दोस्तो फ्रॉग यानि की मेंधक इसके बारे में हम सभी लोग जानते हैं लेकिन सबको लगता होगा कि फ्रॉग जहरीले नहीं होते हैं तो मैं आपको बता दूँ आप बिल्कुल गलत हैं अगर आप ऐसा सोचते हो सारे फ्रॉग जहरीले नहीं होते हैं लेकिन दुनिया का सबसे जहरीला फ्रॉग है पॉईजन डार्ट फ्रॉग जो की एमेजोन जंगल में भी पाए जाते हैं ये फ्रॉग काफी मल्टी कलर्ड होते हैं इनका रंग काफी जादा प्यारा लगता है लेकिन इनके खुबसूरत शरील को देखने के बाद इन्हें छूने की कोशिश मत करना क्योंकि इनका जहर आपको मौत की नित सुला देगा और सबसे जहरीले पॉईजन डार्ट फ्रॉग का नाम है गोल्डन पॉईजन डार्ट फ्रॉग जो की येलोईश कलर में होता है इस फ्रॉग के जहर का एक बून दस आदमी को मार सकता है तो आप सोच सकते हैं इस फ्रॉग का जहर कितना जादा खतरनाक होता है दोस्तों अमजोन की नदी सबसे खतरनाक मानी जाती है इस नदी के अंदर तरह तरह की जहरीली और खतरनाक मचलियां और भी काफी सारे जानवर होते हैं जिसमें इलेक्ट्रिक कील, पिराणा मचलियां और भी काफी जानवर आते हैं लेकिन सबसे खतरनाक एनाकॉंडा है और एनाकॉंडा के बारे में हम सभी को पता ही है लेकिन एमाजोन जंगल में कुछ जादा ही बड़े अनाकॉंडा को काफी बार देखा गया है जिस पर कोई विश्वास नहीं कर पाता है इन अनाकॉंडा का साइज स्क्रेंज से भी जादा बड़ा होता है जो कि आप इस फोटो में देखी सकते हैं ये फोटो आपको फेक लग रही होगी पर ये फोटो भी कैमरा में ली गई है और कई बार यहाँ पर ड्रोन से वीडियोज और फोटो ली गई है जिसमें जाएंट अनाकॉंडा पाई गए थे और ये असली है या फिर नकली आज भी कोई नहीं बता पाता क्योंकि सबको यही लगता है कि इतना बड़ा अनाकॉंडा आखिर कैसे हो सकता है इसलिए अनाकॉंडा का रहस्य आज भी अमजोन जंगल में छुपा हुआ है तो आपको क्या लगता है केवल इलेक्ट्रिक वायरी शौक दे सकती है लेकिन इस दुनिया में एक ऐसी मचली भी है जो शौक देती है इसका नाम है इलेक्ट्रिक ईल यह मचली करीब 8 फीट तक की होती है और इसका वेट 20 किलो तक हो सकता है यह मचली काफी ज़ादा खतरनाक होती है क्योंकि जब भी कोई इसे तंग करता है या फिर कोई इसका शिकार करने के लिए आता है तो ये अपने शरीर से इलेक्टिक करेंट पैदा करती है जो इसके शिकारी को मार देती है ये करेंट इतना ज़ादा खतरनाग होता है कि इससे क्रोकोडाइल यानि की मगर मच्छ भी डर जाते हैं इलेक्ट्रिक इल अपने शरीर की मदद से 600 वोल्ट से लेकर 850 वोल्ट तक के करेंट को जनरेट करती है जो किसी की जान लेने के लिए काफी होता है ये मच्छ इस करेंट का इस्तमाल अपनी प्रोटेक्शन के लिए करती है और ये अग्रेसिव नहीं होती है जब इने काफी ज़ादा परिशान या फिर तंक किया जाता है तभी ये करेंट मारती है और इस मच्छी ने जब इनसान को मारा हो ऐसे बहुती कम केस देखने को मिलते हैं लेकिन ये जब करेंट पैदा करती है तो इनसान का सिधा हर्ट फेलियर हो जाता है जिसकी वज़े से उसकी मोत हो जाती है नमबर फाइव बुलेट आंट आंट यानि की चीटी जो आपने हर जगे देखी ही होगी चीटिया काफी ज़्यादा छोटी होती है जो हर किसी के घर में होती ही है ये काफी ज़्यादा छोटी होती है जो हमारे पैरों के नीचे आकर मर जाती है लेकिन बुलेट आंट तुनिया की सबसे बड़ी चीटी है और इसे सबसे खतरनाक चीटी माना जाता है और इनका दर्द सबसे खतरनाक होता है क्योंकि इनके काटने के बाद जो दर्द होता है वो किसी हड़ी के तूटने की जितना बराबर होता है जो आप समझी सकते हैं इस बुलेट आंट की एक बाइट आपको कितना जादा दर्द पहुचा सकती है लेकिन एक बाइट आपको मार नहीं सकती बुलेट आंट को एक इंसान को मारने के लिए करीब 2250 टाइमस बाइट करना पड़ेगा तब जाकर एक इंसान की मौत होगी लेकिन हाँ जब ये चेटी काड़ती है न तो दर्द काफी जादा बहानक होता है तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक और शेर कीजिए और इन्फो अनलोग को सब्सक्राइब करतीजिए